पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए और आज जो है नतीजे सामने आ जाएंगे। हालांकि अब तक के रुझानों में चार राज्यों में बीजेपी बहुमत जो है वो हासिल करने वाली है। हालांकि JDU पर तंज किया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में वहां से इस वक्त मात्र एक प्रत्याशी आगे चल रहे हैं, वो है धनंजय सिंह, जो मल्हनी सीट से चुनाव लड़े थे। लेकिन JDU के लोग एक तरफ से खुश भी हैं क्योंकि उनका एक मकसद जिसका साफ तौर पे ऐलान कर चुके थे कि उनका लक्ष्य जो है वो JDU को राष्ट्रीय पार्टी बनाना है और उस दिशा में अब JDU जो है आगे बढ़ते हुए दिख रही है। क्योंकि मणिपुर में इस वक्त खबर यह है कि उनके चार विधायक जो हैं वो कहीं ना कहीं इस वक्त आगे चल रहे हैं। चार विधानसभा सीटें ऐसी हैं और अगर वहां कम से कम छह प्रतिशत का मत मिल जाता है तब JDU राष्ट्रीय पार्टी बनने की ओर अग्रसर हो सकती है। क्योंकि दो तीन शर्तें रखी गई हैं अगर किसी भी पार्टी को, क्षेत्रीय पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी बनना होता है, उसमें से एक शर्त यह है कि किसी भी पार्टी का चार लोकसभा सांसद होना चाहिए। चार या उससे अधिक राज्य में कम से कम छह फीसद अगर मत मिलता है तब उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाता है। और आपको बता दें कि इस वक्त लोकसभा में जो है JDU के सोलह सांसद हैं, यानी चार से ज्यादा, क्योंकि सिर्फ जो है चार लोकसभा सांसद होना चाहिए। लेकिन यह भी शर्त है कि चार राज्यों में छह प्रतिशत या उससे उससे ज्यादा जो है वो वोट प्रतिशत होना चाहिए। तो आपको याद होगा अरुणाचल प्रदेश में पिछले दफे जब चुनाव हुआ था वहां पर JDU ने सात सीटों पर जीत दर्ज की थी और वहां छह प्रतिशत से ज्यादा मत मिले और बिहार में तो छह प्रतिशत से ज्यादा वोट मिल ही चुका है। और इस बार मणिपुर में जो रुझान आ रहा है, जिस तरीके से चार सीट पर वहां JDU के प्रत्याशी आगे चल रहे हैं और वहां अगर छह प्रतिशत का वोट बैंक मिल जाता है तब जो है मात्र एक राज्य बचा होगा। और JDU ने साफ कर दिया है कि आने वाले वक्त में नागालैंड में विधानसभा चुनाव होना है और JDU जो वो पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड है वहां पर अपना पूरा फोकस की हुई है। अगर वहां भी JDU बढ़िया परफॉर्म करती है और कम से कम छह प्रतिशत का वोट बैंक बना लेती है तब JDU को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाएगा। लेकिन बीजेपी ये नहीं चाहती थी। हालांकि JDU इसलिए यूपी में बीजेपी के साथ गठबंधन करना चाहती थी कि अगर उसे दस से पंद्रह सीटें भी मिलती है और वो सीटें जीत जाती हैं तब इसी विधानसभा चुनाव में JDU इस बात की कोशिश कर रही थी कि JDU को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाए। लेकिन बीजेपी किसी भी हाल में नहीं चाहती है कि नीतीश कुमार मजबूत हों, क्योंकि वो इसी फिराक में थी कि उत्तर प्रदेश में अगर बीजेपी चुनाव जीतती है तब बिहार में JDU पर मनोवैज्ञानिक दबाव पड़ेगा, क्योंकि दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में साफ तौर पर बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में आ गई है। सोलह साल में पहली बार ऐसा हुआ जब बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में आ गया। हालांकि ये अलग बात है कि सीएम नीतीश इस वक्त अपने शर्तों पर राजनीति कर रहे हैं, लेकिन जब उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत के साथ अगर बीजेपी सरकार में आती है तो इसका साफ दबाव जो है वो सीएम नीतीश पर दिखेगा। हालांकि एक खुशखबरी ये है कि अगर मणिपुर में चार सीटें जो हैं कम से कम या उससे ज्यादा जेडीयू को मिलती है और छह प्रतिशत का वोट बैंक मिल जाता है, तब जो है मात्र एक और राज्य में उसे कुछ सीटें जीतनी होंगी और वहां अगर वो सीट नहीं भी जीत पाती है नागालैंड में, अगर छह प्रतिशत का वोट मिल जाता है तब जेडीयू को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाएगा। और पिछले दफे कुछ महीने पहले जब राजधानी पटना में जेडीयू के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई थी, उसमें साफ तौर पे एजेंडा रखा गया था कि उनका अगला लक्ष्य जो है, जो सबसे बड़ा लक्ष्य है, वो है जेडीयू को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा देना, क्योंकि इस वक्त देश में कई पार्टियां हैं लेकिन उनमें से मात्र छह राष्ट्रीय पार्टियां हैं। अगर ऐसा जेडीयू कर पाती है तब देश में सातवां जो राष्ट्रीय पार्टी होगा वो जेडीयू होगा। तो देखने वाली बात होगी कि शाम तक जो है नतीजे सामने आ जाएंगे। मणिपुर में क्या जेडीयू पार्टी जो है वो कुछ सीटें जीत पाती है, अगर सीट नहीं भी जीत पाती तो क्या कम से कम छह प्रतिशत का वोट बैंक मिल पाता है? क्योंकि जो शर्त है, कुछ दो तीन शर्तें हैं, जिसमें एक शर्त है कि अगर किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया जाए, क्षेत्रीय पार्टी को, तो उसे उसके पास कम से कम चार सांसद होने चाहिए। जेडीयू के पास सोलह सांसद है। इसके अलावा चार ऐसे राज्य जहां कम से कम छह प्रतिशत का वोट बैंक, बिहार में छह प्रतिशत का वोट बैंक है, अरुणाचल प्रदेश में जो है आ, सात सीटें जीतकर जेडीयू आई थी पिछले चुनाव में। ये अलग बात है कि बीजेपी ने उनमें से छह विधायक को तोड़ लिया, तो दो जगहों, दो राज्यों में छह प्रतिशत का वोट बैंक है। और अगर इस बार मणिपुर में छह प्रतिशत का मत प्राप्त कर लेते हैं तो अगली नजर जो है वो नागालैंड पर है। तो एक तरफ से जेडीयू के लिए हताशा नहीं कह सकते हैं, जेडीयू को भी पहले इस बात का अंदेशा था कि ज्यादा से ज्यादा जो उत्तर प्रदेश में है वो दो से तीन सीटें जीत सकती हैं। हालांकि अच्छी खबर जेडीयू के लिए ये है कि धनंजय सिंह जो मल्हनी से चुनाव लड़ रहे हैं जेडीयू के सीट से, तमाम जेडीयू के दिग्गज नेता उनके चुनाव प्रचार में पहुंचे थे और असर भी दिख रहा है। इस वक्त धनंजय सिंह जो है वो बढ़त बनाए हुए हैं। तो देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ जो है शाम तक नतीजा आ जाएगा, बिल्कुल साफ हो जाएगा। फिर हम आपको बताएंगे कि वाकई में जेडीयू को मणिपुर में छह प्रतिशत का वोट बैंक मिल पाया या नहीं। आप देखते रहें जनता जंक्शन, जैसे ही कोई और बड़ी खबर आएगी तो हम उससे आपको रूबरू कराएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।